देखो भाई redmi note 13 5G हो या फिर poco x6 neo हो, उसके अंदर ना जो अपडेट है HyperOS का जो नया वाला, ये आप देख रहे हो 1.0.8.0 जो कि android14 के साथ मिलेगा। किसी को तो ये अपडेट ऑलरेडी मिल चुका है जिसने पहले 1.0.6.0 HyperOS install कर लिया, बट काफ़ी लोगों ने MIUI का 14.0.9 अपडेट इंस्टॉल किया था, उनको ये जो अपडेट है ना अभी शो नहीं हो रहा। उसका रीज़न बताऊंगा क्या है। और मेरे को ना काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स आ रहे हैं भाई कल से कि इस डिवाइस के अंदर अपडेट नहीं आ रहा। इवन मैंने जो है प्रॉपरली आपको बताया भी था, आप देख सकते हो इस भाई ने बोला है भाई redmi note 13 5G में HyperOS का अपडेट नहीं आ रहा। तो मैं आपको बताता हूँ कब तक आपको मिल जाएगा और कब तक आपको वेट करना पड़ेगा। और अगर आप चैनल पे नए हो, ऐसे ही और अपडेट्स के बारे में अपडेटेड रहना चाहते हो तो डेफिनेटली भाई वीडियो को लाइक किए बिना आगे मत जाना और सब्सक्राइब ज़रूर से कर सकते हो। देखो ये जो अपडेट रोल आउट हुआ था ना redmi note 13 5G का, ये जून 21 को हुआ था, यानी कि आज से टोटल पाँच दिन पहले हुआ था। और इसका लिंक मैंने दिया था। अब ये जो लिंक है ये उनके लिए काम करेगा जिन्होंने 1.0.6.0 को इंस्टॉल कर रखा है। प्रॉबेबली उनके लिए भी काम कर सकता है, मैं श्योर नहीं हूँ इस चीज़ के रिगार्डिंग, क्योंकि जब आप अपडेटर के थ्रू यहाँ पे जाओगे ना, अगर इसकी मान लो टेस्टिंग प्रॉपरली हो चुकी है, ये स्टेबल जो है निकल के आ चुका है, तब तो ये भाई आप फ्लैश कर पाओगे अपडेटर के थ्रू। अदरवाइज अगर आपने यहाँ पर MIUI 14.0.9 को इंस्टॉल कर रखा है तो आप इसको इंस्टॉल नहीं कर सकते, आपको ऑफिशियल अपडेट का ही वेट करना होगा। तो देखो इसमें जून वगैरह या फिर आप यहाँ पे देखोगे तो मई 2024 का एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच मिलेगा। और ये जो चीज़ है भाई वो poco x6 neo के साथ में भी अप्लाई होती है। ये जो 324 MB का अपडेट है ना, ये आपको देखने को मिलेगा जिसने यहाँ पर HyperOS को इंस्टॉल कर रखा है सबसे पहले। तो आपने अगर MIUI 14.0.9 वर्जन को इंस्टॉल कर रखा है ना, तो ये अपडेट आपको नहीं मिलेगा, आपको बड़े साइज़ का अपडेट देखने को मिलेगा, क्योंकि आपका जो एंड्रॉयड वर्जन है ना वो एंड्रॉयड 13 है और ये जो HyperOS है वो एंड्रॉयड 14 बेस्ड है। तो इसीलिए आपको जो अपडेट मिलने वाला है ना वो एंड्रॉयड 14 के साथ आएगा और उसका साइज़ भी इससे ज़्यादा होने वाला है। अब देखो फिलहाल ये जो है मी पायलट टेस्टर्स को मिला है इंडिया के अंदर, इतने सारे अपडेट्स आते रहते हैं भाई, देख सकते हो सबको ऑलमोस्ट मिल चुका है। बट इस डिवाइस के साथ ना redmi note 13 5G है, इसके साथ काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्सीज हैं, क्योंकि लोगों ने भाई MIUI 14.09 इंस्टॉल कर लिया और उसके बाद उनको अपडेट नहीं शो हो रहा। तो ये प्रॉब्लम भाई जो है Xiaomi की ओर से है और काफ़ी लोग मेरे को बोल रहे हैं कि मैं फेक व्यूज़ के लिए जो है ये वीडियो बना रहा हूँ। तो भाई देख लो आपके सामने जो मेरे पास न्यूज़ आती है, जो अवेलेबल मेथड्स है वो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। अब मेरे को यहाँ पे जितना भी पता चला है वो पता चला है कि यहाँ पे जो ये अपडेट आने वाला है ना, ये जब तक पब्लिकली फुली रोल आउट नहीं हो जाता ना तो आपको ये अपडेट देखने को नहीं मिलेगा। और जो पब्लिकली रोल आउट होगा ना तो मैं आपको इस चैनल के अंदर जो है अपडेट कर दूंगा, आप इसको ज़रूर से ज्वाइन कर लेना, क्योंकि इसके अंदर आपको HyperOS 2.0 के भी अपडेट्स देखने को मिलेंगे, यानी कि जितने भी अपडेट्स आगे आने वाले हैं तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप ये जो है MIUI स्टफ सर्च करोगे ना यहाँ पे टेलीग्राम पे जाके तो आपको मिल जाएगा। और इसके अंदर मैं आपको बता दूंगा। अब ये जो है आपको वेट करना पड़ सकता है प्रोबेबली पाँच से छः दिन और तक। यहाँ पे जो है पाँच से छः दिन के अंदर भाई आ जाना चाहिए ये वाला जो अपडेट है, क्योंकि काफ़ी दिन हो चुके हैं। क्योंकि ये जो अपडेट है ना, आप देखो Xiaomi 11i को भी ऑलमोस्ट तभी जो है अपडेट रिलीज़ किया गया था, और इसका जो अपडेट है ना वो भाई ऑलरेडी यहाँ पे पब्लिकली रोल आउट हो चुका है। यहाँ पे जून सिक्योरिटी पैच रिलीज़ किया गया था, बट यहाँ पे इसका अभी तक पब्लिकली रोल आउट नहीं किया गया। बट आपको जल्दी ही इसके अपडेट देखने को मिल जाएगा। और आप कमेंट्स में बताना कि आप कौन से HyperOS के ऊपर हो या फिर आप MIUI version use कर रहे हो। ये अगर आपको सेटअप चाहिए ऐसे जो है कंट्रोल सेंटर के साथ ऐसा स्टेटस बार, तो वीडियो मैंने चैनल पे डाल दिया है, वो आप ज़रूर से चेकआउट कर सकते हो अभी जस्ट दो दिन पहले।